नमस्कार, जय भीम साथियों। आज आपका स्वागत है AmbedkarNama में। आज हम चर्चा करेंगे Ambedkar साहब और Maharaj of Baroda के रिश्तों के बारे में और उनके करारनामे के बारे में कि जो अमेरिका उन्होंने भेजा था तो उनका क्या एग्रीमेंट हुआ था, जब लौट कर आए थे तो क्या हुआ था, उसके बाद वो बड़ौदा छोड़कर जब मुंबई आ गए क्या हुआ, और उसके बाद बड़ौदा महाराज और Ambedkar की मुलाकात कब हुई, कैसे हुई, इस पे चर्चा करेंगे। साथियों, <clears throat> जो एग्रीमेंट हुआ वो एग्रीमेंट Ambedkar की राइटिंग्स वॉल्यूम 17 पार्ट 1 में है, आप पढ़ सकते हैं उसको, आप देख सकते हैं। और हिंदी में अगर देखना हो तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम 35, पैंतीसवां नंबर वॉल्यूम देख सकते हैं। जो एग्रीमेंट हुआ था वो एग्रीमेंट <clears throat> का एक पन्ना मिसिंग है, तो जो कंटेंट है वो कंटेंट आपके सामने मैं रखना चाहता हूं। उसमें मूल रूप से 6 पॉइंट्स हैं और आप सब जानते हैं कि, अ, जब वो, अ, लौट कर आए थे तो एक एग्रीमेंट था कि उसमें 10 वर्ष वो बड़ौदा स्टेट में काम करेंगे और जाने से पहले भी बड़ौदा स्टेट में वो काम कर रहे थे। तो एग्रीमेंट में जो पहला जो पॉइंट है वो है कि आप अमेरिका जाएंगे और वहां पे पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स, फाइनेंस और सोशियो-, सोशियोलॉजी पढ़ेंगे। ये पहला एग्रीमेंट का पार्ट है। अ, उसके बाद जो दूसरा है वो दूसरा एग्रीमेंट है कि बगैर महाराज ऑफ के अनुमति के Ambedkar अपना कोर्स चेंज नहीं करेंगे, और ये दूसरा है। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वो क्वार्टरली रिपोर्ट देंगे। वहां जो लोकल उनके गार्डियन थे, जो उनके सुपरवाइजर थे, उनका नाम था एच सी, अ, पंपस। या तो पंपस साहब से या जो उनके टीचर होंगे उनके द्वारा आपको देना पड़ेगा प्रोग्रेस रिपोर्ट क्वार्टरली हर 3 महीने पे। ये तीसरा पॉइंट था। जो चौथा पॉइंट था वो ये था कि, अ, जाने से पहले उनको 500 रुपया मिलेगा, जिससे कि वो अपना कपड़ा और तमाम जो सामान है वो खरीद सकें। पांचवा जो पॉइंट था वो पॉइंट ये था कि वो किसी फ्रांसीसी या ब्रिटिश स्टीमर से सेकंड क्लास में उनको किराया दिया जाएगा जाने का, और जब वो लौटेंगे या फिर तबीयत खराब हो जाए, चाहे कुछ भी ऐसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन हो, तो लौटने वक्त भी उनको सेकंड क्लास का स्टीमर का किराया दिया जाएगा। जो छठा पॉइंट था वो पॉइंट ये था कि उनको 230 पाउंड जो वार्षिक उनको स्टाइपेंड मिलेगा, इसके अलावा और जो खर्च है वो खर्च दिया जाएगा। ये 6 पॉइंट था एग्रीमेंट में, जो कि लिखित अवेलेबल है, एक पन्ना मिसिंग है उसमें से। और इसमें जो सिग्नेचर हुआ था <clears throat> वो एक तरफ Ambedkar का सिग्नेचर है और दूसरी तरफ एमसी जोशी और जीएम शाह, जीएम शाह सहायक शिक्षा मंत्री उस समय थे, उनका इन दोनों का सिग्नेचर है। अमेरिका से जब वो <clears throat> लौट कर आए तो बड़ौदा स्टेट में नौकरी करने गए और उनके साथ क्या हुआ, क्या घटना घटी, आप सब वाकिफ हैं। ये किस तरीके से उनके साथ जातीय दुर्व्यवहार, भेदभाव हुआ, ये सारा कहानी सबको पता है। ये कैसे उनको मकान नहीं मिलता था, पानी भी दूर से दिया जाता था, फाइल फेंक के दिया जाता था इत्यादि। तो इससे दुखी होकर Ambedkar बड़ौदा स्टेट नौकरी छोड़कर वो मुंबई वापस चले आए और वहां उन्होंने वकालत की शुरुआत की। ये दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ अठारह के आसपास की बात है। तो अब ये एग्रीमेंट था कि जब इंग्लैंड में वो पढ़ने, अमेरिका पढ़ने गए और वहां से जब लौट लौट कर आए तो एक साल इंग्लैंड में भी रहे थे और उन पे जो टोटल खर्चा हुआ था 2013 से लेकर 2017 तक, वो टोटल खर्च था बीस हजार चार सौ चौंतीस रुपए और छह पैसे। ये किताब में ये उल्लिखित है, बीस हजार चार सौ चौंतीस रुपए छह पैसे। तो ये जब वो लौट कर आए, जब वापस लौट कर आए मुंबई, तो हुआ कि भाई महाराज के बगैर अनुमति के, बगैर जाने हुए उनके जो अधिकारी थे जोशी साहब, जिनका नाम अभी हमने लिया जोशी, तो वहां वो जनऊ लीला एक तरीके से शुरू हो जाता है। बगैर महाराज के जाने हुए उन्होंने Ambedkar को एक तरह से धमकी दी और उन पर मुकदमा करने की बात की, कई चिट्ठी लिखा कि आप पैसे वापस कीजिए तमाम। इसी संदर्भ में Ambedkar साहब, डॉक्टर Ambedkar ने 1924 में 9 दिसंबर 1924 में एक लंबा पत्र लिखा था पंडित के नाम से, प्रिय डियर पंडित, पंडित मतलब एमसी जोशी। और ये पत्र का लब्बो लंबा लेटर है, लेकिन इस पत्र का लब्बो लुआब ये है कि वो कह रहे हैं कि मैं पैसा देना चाहता हूं, लेकिन अभी मैं ऐसी स्थिति में नहीं हूं, मैं स्ट्रगल कर रहा हूं, ऐसी स्थिति में नहीं हूं कि मैं पैसा लौटा सकूं। अभी मुझे खुद स्ट्रगल करना पड़ रहा है जीने के लिए, अपनी जीविका कमाने के लिए। और <clears throat> लंबा एक चिट्ठी है और उसमें वो कहते हैं बार बार कि <clears throat> कि अभी मैं स्टैब्लिश हो रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं स्टैब्लिश होने के लिए, और जब मैं स्टैब्लिश हो जाऊंगा तब मैं आपको पैसे लौटा दूंगा। I am a man of character. अगर मैं चरित्रवान व्यक्ति नहीं होता तो मुझे इत, मैं बड़ौदा नौकरी करने जाता ही नहीं, या फिर अंग्रेज ब्रिटिश हुकूमत ने कई ऑफर दिए हैं, वो ऑफर स्वीकार करके मैं नौकरी कर लेता। लेकिन वो कहते हैं कि मैं मैन ऑफ कैरेक्टर, ये टर्मोलॉजी इस्तेमाल करते हैं कि मैं चरित्रवान व्यक्ति हूं और पैसे मैं आपको लौटा दूँगा। लेकिन Ambedkar उसमें धमकी भी देते हैं कि अगर आप मुझे धमकी दे रहे हैं कोर्ट कचहरी जाने की, तो आप एक काम करो, आप कोर्ट ही चले जाओ, वहाँ से न्याय, वहाँ से डिग्री लेकर आओ, वहाँ से जीत कर आओ, डिग्री लेकर आओ, जीत कर आओ, तब पैसे ले लेना। लेकिन कहते हैं कि केस मुकदमा से कोई फायदा नहीं है और इसमें महाराज की बदनामी भी होगी और पूरे समुदाय की बदनामी होगी। ये बात उस चिट्ठी में वो बार बार लिख रहे हैं। तो इसलिए कहते हैं कि मुझे वक्त दिया जाए, समय दिया जाए और मैं वो पैसे लौटा दूँगा, स्वाभिमानी व्यक्ति हूँ, लौटाऊँगा पैसे। तो ये मोटा मोटी वो चिट्ठी का ये लब लुआब है कि कहते हैं कि लीगल प्रोफेशन में मैं अभी स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा हूँ, अब एक ही साल मैंने प्रैक्टिस की है। और दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट जो नोट करने की है, उस चिट्ठी में वो कहते हैं कि जातिवाद यहाँ भरा हुआ है लीगल प्रोफेशन में भी, और जिसकी वजह से मुझे अपने स्टेटस से नीचे का काम लेना पड़ता है, मुझे हर पल स्ट्रगल करना पड़ता है as a barrister, as a as a वकील, advocate. तो ये बात वो चिट्ठी में लिखते हैं। सारी बातें आप चिट्ठी पढ़ सकते हैं, विस्तार से एक एक पॉइंट आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद <clears throat> 1924 के बाद आप देखेंगे कि छह साल Ambedkar और महाराजा गायकवाड़ के बीच में कोई कम्युनिकेशन अभी मुझे प्रमाण नहीं मिला है। और जो प्रमाण है वो ये है कि गोल मेज सम्मेलन जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था 1930 में नवंबर में, वहाँ पे जो डेलीगेट्स गए थे उसमें Ambedkar भी थे और महाराजा गायकवाड़ भी थे, और उसमें टोटल 89 मेंबर्स थे। तो वहाँ जब Ambedkar का भाषण हुआ तो बहुत ही जबरदस्त ओरेटरी स्किल, कंटेंट, ये बहुत ही मार्वेलस भाषण हुआ और ब्रिटेन के अखबारों ने इसको प्रमुखता से छापा था। उस भाषण को सुनने के बाद जब बड़ौदा महाराज जब वापस अपने घर लौटे तो बहुत ही कॉन्फिडेंट, सेटिस्फाइड और मतलब भावुक, इमोशनल होकर लौटे और उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि आज मैंने जितना पैसा और जितना मेहनत खर्च किया है Ambedkar के ऊपर, वो सारा पैसा, वो सारा कुछ वसूल हो गया, वो वापस आ गया। इतना वो प्रभावित हुए Ambedkar के भाषण से। उसके बाद उन्होंने एक डिनर, क्लोज फ्रेंड के साथ उन्होंने डिनर पार्टी दिया और उसमें Ambedkar को इनवाइट किया उस डिनर पार्टी में। तो ये था बड़े लोगों का जो एक Ambedkar को बिल्डअप करने में, बनाने में बड़े लोगों का क्या कंट्रीब्यूशन होता है, ये देखने की बात है। वो बड़ा होने के लिए सिर्फ पैसा होना जरूरी नहीं है, बड़ा सोच, बड़ी सोच और बड़ा दिल भी होना चाहिए, तब आप बड़े बनते हैं। अब मैं 2020 में हूँ और मैं ये समझता हूँ कि आज हमारे पास कोई गायकवाड़ नहीं है। Ambedkar के संघर्ष के बाद आरक्षण मिला और हजारों IAS, IPS, bureaucrats, doctor, engineer, professor, नेता, एमएलए, एमपी, मिनिस्टर, सीएम सब बने, लेकिन आज भी एक कोई फाउंडेशन नहीं बना, एक कोई संस्था नहीं बनी, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं बना कि जो ऐसे समुदाय से आने वाले लोग को विदेश कोलंबिया यूनिवर्सिटी भेजने के लिए, चाहे वो कांशीराम के नाम पे ही फाउंडेशन बन जाता, चाहे कर्पूरी ठाकुर के नाम पे फाउंडेशन बनता, चाहे बीवी मंडल के नाम पे बनता, चाहे लोहिया के नाम पे बनता, और वैसे छात्रों को विदेश भेजा जाता, चाहे स्कूल कॉलेज यहाँ खोले जाते, जिससे कि भविष्य में सैकड़ों हजारों Ambedkar हम पैदा कर पाए। तो ये Dalit Bahujan पॉलिटिक्स की, Dalit बैकवर्ड ट्राइबल पॉलिटिक्स की एक त्रासदी भी है कि इतने लोग होने के, देखिए व्यवसाय हैं, हजारों संगठन है, बामसेफ है, कर्मचारियों के संगठन है, पैसे की कमी नहीं है। Dalit इंडस्ट्रियलिस्ट बिजनेसमैन भी उभरे हैं और उन्होंने डिक्की Dalit चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी बनाया है। तो संसाधन और पैसे की कमी नहीं है, सिर्फ जो कमी है वो है एजेंडा की और उस सोच की। और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में हम सब अगर चाहेंगे तो इस तरह के संस्थाओं का निर्माण हो जाएगा। आज के कार्यक्रम में, आज के Video में इतना ही, और कल जब आपसे मुलाकात होगी तो मैं एक और दिलचस्प पहलू पे बात करूंगा और एक कैरेक्टर के ऊपर बात करूंगा। वो जो कैरेक्टर है उनका नाम है एमसी राजा। एमसी राजा पहले अनटचेबल थे जो कि गवर्नर जनरल के काउंसिल में मेंबर थे Ambedkar से पहले, और Seprate Electorate, पृथक निर्वाचन का मुद्दा उठाने वाले पहले एमसी राजा ही थे। और Poona Pact का जो सिग्नेटरी है जितने लोग, उसमें एक नाम एमसी राजा का भी है। तो कल मैं Ambedkar के साथ उनके क्या रिश्ते हैं, कैसे डिविएशन हुआ इनके आइडियाज में, कैसे वो Seprate Electorate से जाकर फिर ज्वाइंट इलेक्टोरेट की वकालत करने लगे और क्या-क्या बातें हुई, कल के Video में इस पर चर्चा करेंगे। साथियों, ये मेरा एक प्रयास है कि जो मैं पढ़ता हूं, समझता हूं, जो लिखता हूं, साधारण शब्दों में 10 से 12 मिनट के Video में बनाकर आपके साझा करूं, आपके बीच पहुंचाऊं, कि जिससे सब लोग मोटी-मोटी किताब नहीं पढ़ सकते हैं, तो आसानी से आपके पास ये बात पहुंचे। यदि ये विमर्श अच्छा लगता हो तो निश्चित रूप से मैं आप आग्रह करूंगा कि आप Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट लिखें, समीक्षा करें और कमेंट सब्सक्राइब करने के साथ-साथ घंटी जरूर बजाएं, ताकि जो भी Video मैं अपलोड करूं आपके बीच वो तुरंत उसकी सूचना चली जाए। शुक्रिया साथियों, जय भीम, शुक्रिया, thank you, thank you.